Hey everyone welcome back welcome back to the YouTube channel of RADHIKA CLASSES. तो भाई RADHIKA CLASSES के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं भाई आपका ये जो कंप्लीट टाइम टेबल होने वाला है टिल ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेब तक, एक दिसंबर से लेके 21 फरवरी तक आपको कितने दिन कौन से चैप्टर पर लगाने हैं ताकि आप लोग अपने बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन, अपने आने वाले PHYSICS एग्जाम की प्रिपरेशन जो कि 21 फरवरी को होने वाला है उसको बहुत बढ़िया तरीके से कर सको। और उसके बाद इसके अंदर मैंने रिवीजन को इंक्लूड करा है, पीवाईक्यूज को इंक्लूड करा है, एनसीईआरटी को इंक्लूड करा है, हर एक चीज को इंक्लूड करा है। और आपको ये बताया आपको एक चैप्टर पे पर्टिकुलर कितने दिन लगाने हैं ताकि आपकी पूरी रिवीजन और पूरा काइंड ऑफ सिलेबस कंप्लीट हो सके। और उसके बाद आप लोग एक बार दोबारा से, मतलब दो बार डबल रिवीजन चलेगी, उसके बाद हमारे चैप्टर्स कंप्लीट हो रहे होंगे, क्वेश्चंस लगा रहे होंगे, बहुत कुछ हो रहा होगा। बस वीडियो, इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कर देना। जो भी बच्चा PHYSICS एग्जाम का PHYSICS का पेपर देने वाला है उस बच्चे तक ये वीडियो पहुंच जानी चाहिए ताकि वो अपने शेड्यूल को इस हिसाब से बना के अपनी कंप्लीट चैप्टर्स को पढ़ के अपने रिवीजन को करके और बढ़िया तरीके से दोबारा हमारे साथ मैराथन में आके बढ़िया तरीके से अपनी PHYSICS एग्जाम की प्रिपरेशन कर सके। तो भाई जो बच्चा आपके नोन में ट्वेल्थ बोर्ड्स का 21 फरवरी को PHYSICS का पेपर देने वाला है उस बच्चे तक ये वीडियो पहुंचाने की जिम्मेवारी आपकी है। और अगर आपको वीडियो सही लगे भी, आपको लगता है टाइम टेबल आपके लिए काइंड ऑफ हेल्पफुल होने वाला है, तो आप इस एंड एंड में जाते हो इस वीडियो को लाइक कर देना, अदरवाइज इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कर देना। तो भाई यार पहली बात करूंगा, आज लगभग फर्स्ट या सेकंड दिसंबर को ये वीडियो अपलोड हो रही होगी, 21 फरवरी को आपका पेपर है, लगभग आपके पास 80 दिन बचे हैं। तो मतलब मैं अभी पांच दिन का गैप लेके चल रहा हूं, भी आप अपने सिलेबस को कंप्लीट कर रहे होगे या जिन बच्चों का सिलेबस कंप्लीट हो गया वो आज से इस टाइम टेबल को फॉलो करना शुरू कर देंगे। नहीं तो मैं पांच सात दिन का गैप दे रहा हूं। मैं लगभग ये जो 80 दिन बचे हैं इन 80 दिन में से आपको 75 डेज का आपको ये बता रहा हूं किस तरीके से 75 डेज का आपको शेड्यूल फॉलो करना है, ठीक है। तो पहली बात यार चलते डायरेक्टली शेड्यूल के ऊपर, ज्यादा कोई टाइम खराब नहीं करेंगे हम। आपको फिर बता दूं किस तरीके से आपको चलना है। ये कंप्लीट टाइम टेबल है आपका लास्ट 75 डेज का। लाइट लास्ट 75 डेज क्यों बोला, क्योंकि अभी हमारे पास लगभग 80 से 80 डेज पड़े। उन 80 डेज के अंदर लगभग मैं आपको बता दूं आपको पांच दिन या सात दिन दिए जा रहे हैं। आगे भी मैंने बहुत सारे गैप दिए आपको, ये चार पांच दिन ऐसे दिए भाई अगर मान लो आप कुछ दिन नहीं पढ़ पाते हो कुछ फेस्टिवल्स की वजह से या किसी अपने फैमिली इश्यूज की वजह से या कोई भी एक्स वाई जेड रीजन की वजह से आप लोग नहीं पढ़ पाते हो, तो उसके लिए मैंने आपको बीच में गैप रख के दिया, गैप रख के दिया मतलब मैंने आपको रिजर्व डे दिए हैं। तो उन रिजर्व डे का यूज करके आप लोग अपने चैलेंजेस को, मतलब अपने काइंड ऑफ रिवीजन को, अपने काइंड ऑफ ये कह सकते हो चैप्टर्स को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो भाई 75 डेज का भी आप चार से पांच दिन बाद इसको फॉलो करना शुरू कर सकते हैं और ये कह सकते हो भी चार से पांच दिन बाद फॉलो करना शुरू कर सकते हैं। जिन बच्चों का सिलेबस कंप्लीट हो गया वो आज से या कल से इसको फॉलो करना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। अब आ, ये अगले 75 दिन में आपके अगले 75 डेज में आपको पढ़ना क्या क्या है, मैं पहले उसकी बात करता हूं, उसके बाद डे वाइज आपको बताऊंगा भी इतने दिन इस चैप्टर पे लगाने, इतने दिन इस चैप्टर पे लगाने, इससे ज्यादा दिन लगाओगे तो नुकसान होगा, इससे ज्यादा दिन लगाओगे तो आपका आ, ये काइंड ऑफ ये पूरा चैप्टर कंप्लीट नहीं हो पाएगा, ठीक है। मतलब ये सारे चैप्टर्स कंप्लीट नहीं हो पाएंगे। नंबर वन रिवीजन। अगर आपने रिवीजन नोट्स खुद से बना रखे हैं, आप किसी कोचिंग में जाते हो, आपने RADHIKA CLASSES के चैनल से अपने नोट्स बना रखे हैं, या फिर आपने अभी नोट्स नहीं बनाए, अगर नोट्स नहीं बनाए you can go for one shot one shot जाओ वन शॉट देखो वन शॉट बनाने के बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट करो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नोट करो इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस लिखो, या फिर आपके पास जो नोट्स है उससे आपने रिवाइज करना है। उसके बाद आपको शॉर्ट नोट्स बनाने बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। ये शॉर्ट नोट्स हमारे लास्ट डे की लास्ट ट्वेंटी वन डेज़ की जो मैराथन है, उस लास्ट ट्वेंटी वन डेज़ marathon में बहुत काम आने वाले क्योंकि उनके अंदर मेनली हम फोकस करेंगे क्वेश्चंस पे और क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के लिए आपको क्वेश्चंस के लिए फॉर्मुलाज और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके शॉर्ट नोट्स के अंदर लिखे होने चाहिए। ये मैक्सिमम दो से तीन पेज के होने चाहिए। ये शॉर्ट नोट्स बनाओगे, शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो इतनी हेल्प होगी भी एंड में जाके आपको ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आपको पीवाईक्यूज करने, पीवाईक्यूज के लिए आप कोई x Y Z book follow कर सकते हो। उसके बाद आपको एनसीईआरटी करनी है और क्वेश्चन वीडियोस। यार जो बच्चे पीवाईक्यूज खुद से नहीं कर रहे, मतलब जिन्होंने सारे पीवाईक्यूज खुद से नहीं लगाए हैं, उनको क्वेश्चन वीडियोस की तरफ़ जाना पड़ेगा, जो कि RADHIKA CLASSES के यूट्यूब चैनल पे आएँगी और बहुत जल्दी अपलोड होना शुरू हो जाएँगी। ऑलरेडी हमारी चार वीडियोस आ चुकी हैं, पांचवी वीडियो आज आ रही होगी रात को दस बजे, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, मतलब या ये कह सकते हो लिंक मैं telegram पे डाल दूँगा और telegram का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। telegram चैनल ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। रीजन बिहाइंड is भी वहाँ पे सारे लिंक्स, वहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। मेरे पास और कोई सोर्स नहीं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने का। मैं आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी, जितने भी लिंक्स होंगे, जितने भी अपडेट्स होंगे, सारे telegram पे प्रोवाइड करूँगा। तो telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ जाओ, आपको लिंक्स मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगी, सब कुछ मिलेगा। ठीक है, तो भाई क्वेश्चन वीडियोस लगानी जरूरी है जो खुद से पीवाईक्यूज नहीं लगा रहे हैं। मैं तो यही बोलूँगा अपनी बुक को ज्यादा प्रायोरिटी रखो, अपने यूट्यूब को कम प्रायोरिटी रखो। अगर आप खुद से पीवाईक्यूज लगा पा रहे हो तो क्वेश्चन वीडियोस की तरफ आना आपके लिए काइंड ऑफ जरूरी नहीं है। एनसीईआरटी क्वेश्चंस खुद से लगाओ, मैं फिर बोलूँगा पीवाईक्यूज खुद से नहीं लगा पा रहे हो तो वापस आ जाओ क्वेश्चन वीडियोस पे। और 99% बच्चा ऐसा है जो खुद से सारे पीवाईक्यूज नहीं लगा पाता है, जिसके अंदर उनको क्वेश्चंस करने में दिक्कत होती है, क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते है, कॉन्फिडेंस <clears throat> लो होता है। तो उसके लिए क्वेश्चन वीडियोस पे आना आपके लिए जरूरी हो जाएगा। वो क्वेश्चन वीडियोस आप लोग देख सकते हो। इसके बाद ये ये चीज करनी है, रिवीजन करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने, क्वेश्चंस लगाने, मेनली मेनली फोकस आपका ये ये क्वेश्चंस पे रहना चाहिए। उसके बाद यार ये देखो चैप्टर वाइज और डे वाइज। चैप्टर वन पे आप लोग चार दिन लगा रहे होगे, मतलब चार दिन के अंदर अंदर आपको क्या करना है, पहले दो दिन के अंदर आप लोग रिवीजन निपटा लो, शॉर्ट नोट्स बना लो। अगले दो दिन के अंदर आप लोग क्वेश्चंस लगा लो, पीवाईक्यूज लगाओ, क्वेश्चन वीडियोस देखो और एनसीईआरटी कंप्लीट कर लो। तो भाई इसको इक्वली डिवाइड कर लेना, चार दिन है तो दो दिन रिवीजन पे, नोट्स पे और दो दिन आपके क्वेश्चंस पे जाने वाले हैं। चैप्टर टू के लिए भी चार दिन रखे, चैप्टर थ्री और फोर के लिए भी हमने चार दिन रखे, क्योंकि ये लेंथी चैप्टर है। अगर आप ये चार चैप्टर निपटा लेते हो, ये चार चैप्टर करने के बाद मुझे नहीं लगता आपको आगे आने वाले चैप्टर्स में कोई ज्यादा दिक्कत आने वाली है। फिर चैप्टर नंबर फाइव के अंदर दो दिन रखे, बहुत छोटा सा चैप्टर है मैग्नेटिज्म एंड मैटर, एक दिन में कंप्लीट रिवाइज कर सकते हो और एक ही दिन के अंदर इसके क्वेश्चन लगा सकते हो। अगर मैं इसके पीवाईक्यूज भी उठा के देखूँ ना, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 25 से 30 क्वेश्चन है। तो एक दिन के अंदर 25 से 30 क्वेश्चन लगाने, ये आपके लिए काइंड ऑफ़ कह सकता हूँ भाई अभी बहुत ज़रूरी है। अब ऐसा नहीं होगा आप दो क्वेश्चन कर रहे हो तो बैठ गए, तीन क्वेश्चन कर रहे हो तो बैठ गए, ठीक है। अब इसके बाद चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर आपके पास दो दिन आ गए, चैप्टर नंबर सेवन में आपके पास तीन दिन आ गए, और आपके पास total twenty three twenty three days के अंदर आपका पहला पार्ट वन कंप्लीट हो जाता है सेवन चैप्टर तक। अब कुछ लोग बोलेंगे, सर, हमारे प्री बोर्ड्स है, हमारे प्रैक्टिकल्स हैं। भाई, जनाब, अगर प्री बोर्ड्स और प्रैक्टिकल पे ज़्यादा ध्यान दिया, प्रैक्टिकल देने ज़रूरी है, प्रैक्टिकल फाइल्स बनानी ज़रूरी है, वाइवा के लिए प्रिपेयर करना ज़रूरी है, बट ये नहीं आप सारा सारा दिन प्रैक्टिकल की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको अपने बोर्ड एग्ज़ाम की प्रिपरेशन साथ में करनी है। और रही बात प्री बोर्ड्स की, अगर प्री बोर्ड्स में नंबर कम हो भी गए तो किसी ने ज़्यादा कुछ नहीं पूछना है। अगर आप सिर्फ़ पासिंग मार्क्स भी ले आते हो तब भी किसी ने ज़्यादा कुछ नहीं पूछना है, और ये सच्चाई है। प्री बोर्ड के मार्क्स आपके प्रैक्टिकल को इफ़ेक्ट नहीं करते हैं, प्रैक्टिकल मार्क्स को ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करते हैं। जो इफ़ेक्ट करेगा वो आपके बोर्ड के मार्क्स है। और प्रैक्टिकल सॉरी जो प्री बोर्ड एग्ज़ाम है उसके अंदर अगर आप इंपॉर्टेंट टॉपिक से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी पढ़ के चले जाते हो तब भी आपका काम हो जाएगा। आप बहुत इजीली सेवेंटी में से थर्टी या थर्टी फाइव स्कोर कर सकते हो। अगर कहोगे तो मैं उस प्री बोर्ड एग्ज़ाम के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे भी वीडियो बना दूँगा, बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे वो वीडियो, अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा कहोगे। ये टाइम टेबल की वीडियो इतनी जल्दी नहीं आनी थी, अभी सुबह नौ बजे उठ के मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। रीजन क्या है, बच्चे बहुत ज्यादा कमेंट कर रहे थे यार भाई टाइम टेबल वीडियो आनी चाहिए, बहुत सारा मतलब मेरा पूरा comment section time table video से बना हुआ था, तो इसलिए आज ये वीडियो शूट की जा रही है ताकि जल्दी से जल्दी आपको टाइम टेबल दिया जा सके। ऐसी अगर आप लोगों के प्री बोर्ड जल्दी है तो बस फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर प्री बोर्ड एग्जाम लिख दो, हैशटैग प्री बोर्ड एग्जाम लिख दो, will give you the video for important topics of pre board exam. और अगर आप वो टॉपिक्स भी पढ़ के चले गए, वो वो चीजें पढ़ के चले गए, तो भाई उसके बाद प्री बोर्ड तो निकल जाएगा, फिर हम बोर्ड की तैयारी करेंगे और बोर्ड की तैयारी को साथ साथ करना है। ऐसा नहीं होगा प्री बोर्ड की वजह से उसको ब्रेक लगाओगे या फिर काइंड ऑफ प्रैक्टिकल एग्जाम की वजह से उसको ब्रेक लगाओगे। इसको चलते देने रहना यार, अपना टाइम मैनेजमेंट करना, अपनी नींद को थोड़ा सा कम कर लेंगे लेकिन अपनी पढ़ाई से कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, ठीक है। चौबीस दिन के अंदर चौबीस दिसंबर मतलब तेईस दिन के अंदर चौबीस दिसंबर तक लगभग हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएँगे। उसके बाद चलते हैं हम अगले चैप्टर्स पे। चैप्टर नंबर एट पे दो दिन, चैप्टर नंबर नाइन पे four days, chapter number ten पे थ्री डेज और नाइन पे क्योंकि रे ऑप्टिक्स है तो चार दिन रखे, वेव ऑप्टिक्स थोड़ा छोटा है तो तीन दिन रखे, ड्यूल नेचर बहुत छोटा सा चैप्टर है दो दिन रख दिए। और फिर एटम्स के लिए तीन दिन क्योंकि कुछ डेरिवेशन ज्यादा है, न्यूक्लियर बहुत छोटा सा चैप्टर है दो दिन, सेमीकंडक्टर में आप दो से तीन दिन लगा सकते हो। मतलब ये सिलेबस हमारा बारह जनवरी तक या ग्यारह जनवरी तक कंप्लीट हो जाएगा अठारह दिन के अंदर। तो भाई ग्यारह बारह जनवरी तक कंप्लीट सिलेबस होने वाले। अगर कंप्लीट सिलेबस हमारे पास एक बार हो जाता है, मतलब जिसके अंदर जिनके चैप्टर्स रह गए हैं वो कर सकते हैं, ये जिनकी रिवीजन रहती है वो रिवीजन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फोर रिजर्व डेज रखे हैं, मतलब आपको आप लोग किस दिन नहीं पढ़ पाते तो उसके लिए रिजर्व डे होगा, वो रिजर्व डे के अंदर काउंट करके आप अपने शेड्यूल को एक दिन आगे शिफ्ट कर सकते हो। फिर हमारे पास ये पंद्रह जनवरी तक हमारे सिलेबस को लगभग कंप्लीट किया जा सकता है। बाकी बचते आखिरी पंद्रह दिन। आखिरी पंद्रह दिन में वो चैप्टर्स आपको पढ़ रहे हैं, या फिर ये मैं बोल रहा हूं जिनका बैकलॉग लगे वो बैकलॉग कंप्लीट करना है, जिनकी रिवीजन रह गई है वो रिवीजन कंप्लीट करनी है, या वो चैप्टर दोबारा से पढ़ने हैं जिन चैप्टर्स में आपको दिक्कत है।
जैसे मैं बता रहा हूँ मोस्टली बच्चों को पहले चार चैप्टर में और रे ऑप्टिक्स में दिक्कत होगी। इन पाँच चैप्टर को इन पंद्रह दिन में दोबारा से एक बार रिवाइज करके क्वेश्चंस लगा के मल्टीपल क्वेश्चंस लगा के क्वेश्चंस वीडियोस लगा के कर सकते हो। यार, और इन पंद्रह दिन में वो पाँच चैप्टर पक्के हो गए ना तो इन 21 दिन की जो मैराथन है, उसमें हमारा बर्डन बहुत कम हो जाएगा। बर्डन कैसे कम हो जाएगा? जब 21 दिन की मैराथन मैं लेके आऊँगा, उसके अंदर जब आपको क्वेश्चंस करा रहा हूँ जब आपसे क्वेश्चन लग रहे होंगे कॉन्फिडेंस होगा सातवें आसमान पे, और जब पेपर देने बैठोगे, तब भी कॉन्फिडेंस अच्छा होगा। That is not a over confidence that is a confidence just because of हमने प्रैक्टिस अच्छी कर रखी है। तो उस कॉन्फिडेंस की वजह से आपके क्वेश्चंस लगने शुरू होंगे क्वेश्चंस लगेंगे, फिर आप एग्ज़ाम में जाके बैठोगे तो आपके एग्ज़ाम के अंदर जो वो कॉन्फिडेंस होगा ना, वही आपको मार्क्स दिलवाएगा, वही आपको 90 प्लस या 95 प्लस दिलवाएगा। तो भाई फिर बोल दूँ एक बार, भाई ये पंद्रह दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फिर से इसलिए होने वाले हैं क्योंकि आप सिलेबस कंप्लीट करके इसकी मल्टीपल रिवीजन करके दूसरी बार रिवीजन चल रही है। फिर एक फरवरी से हमारा मैराथन शुरू हो जाएगा। उस मैराथन के अंदर मैं आपको revision kind of quick videos एक दिन के अंदर हम काइंड ऑफ़ 20-25 मिनट में एक चैप्टर कर रहे होंगे, उसके बाद क्वेश्चंस लगा रहे होंगे, फॉर्मूला शीट्स में आपको दे रहा हूँ, बहुत कुछ आने वाला है। उसका plan later on shift share करूँगा भी एक से एक से इक्कीस फरवरी तक हम क्या करने वाले। बस अब ये एक से इक्कीस फरवरी आपको PHYSICS के अंदर जुट जाना है, मतलब इससे पहले तो आपको बाकी सब्जेक्ट्स को भी ध्यान रखना है, लेकिन इसके बाद एक फरवरी से इक्कीस फरवरी में अगर आपको लगता है भी बाकी सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं आते, थोड़ा बहुत पढ़ते रहना टेंथ ऑफ़ फेब तक, लेकिन उसके बाद जुट जाना है PHYSICS के अंदर। एक फरवरी को PHYSICS के अंदर जुट जाना है और बढ़िया तरीके से PHYSICS की प्रिपरेशन करनी है, और उसके बाद आपको 95 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता। ये कंप्लीट टाइम टेबल आप लोग फॉलो कर लेना। अब बच्चे पूछेंगे सर कितना टाइम हमें PHYSICS को देना है? It depends आपको कितना पहले आता है, हर किसी का अपना हिसाब है, बट मैं बोलूँगा मिनिमम ऑफ़ थ्री आवर्स आपकी एक घंटे की क्लास मिला के या डेढ़ घंटे वन एंड हाफ़ आवर की क्लास मिला के वन एंड हाफ़ आवर में क्वेश्चंस लगा रहे होगे, three to three and half half hour per day, इतना मेरे ख्याल से मोर देन एनफ है। अगर आप तीन से साढ़े तीन घंटे एक PHYSICS के ऊपर लगा रहे हो और इतने ही बाकी सब्जेक्ट्स के ऊपर लगा रहे हो, दस से ग्यारह घंटे रोज पढ़ रहे हो, दस से बारह घंटे रोज पढ़ रहे हो, तो आपको 95 प्लस लेने से कोई नहीं रोक सकता है। Thank you so much. बस मैं यही बोलूँगा, इस वीडियो को जितना हो सकता हो जिन बच्चों के पास PHYSICS सब्जेक्ट है उनके पास शेयर कर दो। Thank you so much. Now will meet you in the next session. अगर आपको ऐसा ही शेड्यूल मैथ्स का भी चाहिए हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में फटाफट से कमेंट कर देना that we required a math schedule also and pre board exam important topics also. Thank you so much. Now will meet you in the next session. Thank you.